आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना google account kaise delete कर सकते हैं परमानेंटली, हमेशा के लिए। तो इसके लिए आपको अपने गूगल के ऐप में चले जाना है, या आप गूगल के ऐप की जगह अपनी ईमेल के ऐप में भी जा सकते हैं, प्ले स्टोर में भी जा सकते हैं। और सिंपल सा आप ऊपर प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको आपका google account दिखेगा। एक बार और आप इस पर क्लिक करेंगे इसके साइड में, तो आपके जो भी मल्टीपल गूगल अकाउंट्स होंगे आपके सामने आ जाएंगे। इनको हम ईमेल आईडी भी बोलते हैं, जीमेल आईडी भी बोलते हैं और google account भी बोलते हैं इनको, राइट। अब आपको क्या करना है, अब आपको जो भी अपना अकाउंट डिलीट करना है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, राइट। यदि आपका पहले से सिलेक्ट है तो अच्छी बात है, नहीं है तो आप क्लिक करके सिलेक्ट कर लें इस टाइप से यहाँ पे। और फिर दोबारा आप प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करेंगे और फिर आपको यहाँ पे मैनेज your Google account वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस दिखेंगे जैसे कि home, personal info, data and privacy. तो आपको डाटा एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। अब काफ़ी सारे लोग एक मिस्टेक कर देते हैं, उसकी वजह से भी वो डिलीट नहीं कर पाते। यहाँ पे कुछ सिमिलर्स ऑप्शंस रहते हैं, जैसे कि एक ऑप्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट ए गूगल सर्विस। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कई सारे लोग कोशिश करते हैं डिलीट करने की google account permanently, लेकिन ये ऑप्शन गलत है, इससे डिलीट नहीं होता है, राइट। आपको यदि परमानेंटली डिलीट करना है तो आपको नीचे आना है और ध्यान से यहाँ पे ये वाला ऑप्शन पढ़ना है आपको, डिलीट your Google account. यहाँ पे आप देख लें साफ साफ लिखा हुआ है delete your Google account, delete your entire account and data. आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है परमानेंटली डिलीट करने के लिए। हो सकता है आपसे यहाँ पे ये आपका स्क्रीन लॉक पूछे तो आपको यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट लगा देना है, या फिर आप पैटर्न का यूज करते हैं स्क्रीन लॉक में तो आप वो डाल दें। या हो सकता है ये आपके मोबाइल नंबर पे OTP send करके आपसे OTP पूछे तो आप OTP डाल दें, राइट। इसके बाद में आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, आप यहाँ पे नीचे आएंगे और फिर आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें देखेंगी कि आप क्या क्या सर्विसेज का यूज करते हैं, जीमेल का, यूट्यूब का, कैलेंडर का, ये सारी चीज़ें डिलीट होंगी आपकी यहाँ पे, राइट। तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पे आपने जो भी इस google account से आप यूज करते होंगे, यूट्यूब यूज करते हैं या फिर गूगल डॉक्यूमेंट्स का यूज करते हैं, गूगल फ़ोटोज़ का यूज करते हैं, ईमेल्स का यूज करते हैं, सारी चीज़ें डिलीट होंगी ये, राइट। आपकी ये जो ईमेल आईडी है इसको हम Google account to email ID बोलते हैं, इससे ही सारी चीज़ें कनेक्ट होती हैं, तो सारी डिलीट होंगी, आपको ये चीज़ ध्यान देना है। इसके बाद में आपको इनकी दोनों टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और यहाँ पे डिलीट अकाउंट पे क्लिक कर देना है सिंपल सा। और जैसे ही हमने क्लिक किया यहाँ पे हमारा google account permanently delete हो चुका है, राइट। अब हमारे सामने ये परमानेंटली डिलीट हो गया है। हो सकता है ये आपसे पासवर्ड पूछे अपने google account का, तो आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा। हमारे केस में इसने पासवर्ड नहीं पूछा है तो हम नहीं डालेंगे, आपसे यदि पूछता है तो आप डाल दें और इस टाइप से आप परमानेंटली डिलीट कर पाएंगे। I hope इस video से हेल्प हुई होगी। हेल्प हुई तो लाइक करें। Thanks for watching video.